हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बात करेंगे उत्तराखंड लोक सेवा आयोग यानी यूकेपीएससी द्वारा निकाली गई नई भर्ती के बारे में, जिसमें कि पोस्ट का नाम है junior assistant यानी कनिष्ठ सहायक का आ, पोस्ट है। आ, इसमें काफ़ी भर्ती आई हुई, 445 पोस्टों के लिए वैकेंसी आई हुई, यहाँ पर देख पा रहे होंगे 445 पोस्टों के लिए वैकेंसी आई हुई है, बम्पर भर्ती कह सकते हैं। आ, सबसे पहले हम इंपॉर्टेंट डेट्स देख लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं 30 नवंबर 2022 को, यानी 30 नवंबर को ये वैकेंसी आ गई है और फॉर्म भरना शुरू हो गया है। और इसका फॉर्म भरने का जो लास्ट डेट है 20 दिसंबर 2022, यानी 20 दिसंबर तक इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देख लेते हैं और इसका डिटेल नोटिफिकेशन आप जरूर रीड कर लीजिएगा। यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो मांगा गया 12वीं पास मांगा गया है, यानी टेन प्लस टू कर रखे हैं आप, किसी भी सब्जेक्ट से किसी भी स्ट्रीम से कर रखे तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही साथ यहाँ पर बहुत तरह के पद आए हुए हैं। अगर हिंदी टाइपिंग मांगा गया है तो यहाँ पर देखते थे फोर थाउजेंड की डिप्रेशन पर आवर के हिसाब से मांगा गया है और अंग्रेजी का टंकण जहाँ मांगा गया है वहाँ पर एट थाउजेंड की डिप्रेशन पर आवर के हिसाब से आपकी स्पीड होनी चाहिए, यानी आप 12वीं पास हों, साथ ही साथ टाइपिंग भी आना चाहिए, तब आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर एज की बात करते हैं। यहाँ पर यहाँ देख सकते हैं 1 जुलाई 2022 को आपकी एज कम से कम 18 साल होना चाहिए और मैक्सिमम 42 साल, यानी 18 साल से 42 साल के कैंडिडेट्स इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर ये ध्यान रखना है जनरल क्राइटेरिया है। अगर आप रिजर्वेशन कैटेगरी में आते हैं, जैसे एस सी एस टी में आते हैं, ओ बी सी में आते हैं, तो आपको जो एज में रिलैक्सेशन मिलता है वो आपको मिलेगा। यहाँ ये भी आपको कंफर्म हो जाना चाहिए कि इस फॉर्म को केवल उत्तराखंड के कैंडिडेट्स ही भरेंगे, यानी पहले वो कैंडिडेट्स जो उत्तराखंड में रह रहे हैं वो भी फॉर्म भर सकते हैं, और दूसरा वो कि अगर कोई उत्तराखंड का कैंडिडेट्स है वो बाहर जाके रह रहा है तो वो भी आप वो भी फॉर्म अप्लाई कर पाएगा, और तीसरा अगर कोई बाहर से जा कर के उत्तराखंड में परमानेंटली रहने लगा है तो वो भी फॉर्म अप्लाई कर पाएगा। इस तरह से कह सकते हैं डायरेक्टली इनडायरेक्टली उत्तराखंड से बिलोंग करने वाले कैंडिडेट्स ही इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, क्योंकि ये समूह गा के अंतर्गत आती है। जो समूह गा की भर्तियाँ जो होती हैं वो उत्तराखंड के लिए ही होती है। इसको आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा, यहाँ पर लिखा हुआ सारी चीज़ें। फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं अगर जनरल कैटेगरी में आते हैं तो one seventy six point five five rupees है। उसी तरह से इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए भी है और ओबीसी के लिए भी इतना ही फीस है। और अगर उत्तराखंड के अनुसूचित जाति जनजाति में आते हैं तो eighty six point five five रुपये लगेगा आपका। और अगर आप उत्तराखंड के अनुसूचित जनजाति में आते हैं, सॉरी अनाथ बच्चों में आते हैं तो आपका कोई फ़ी नहीं लगेगा, यहाँ देख सकते हैं। और दिव्यांग में आते हैं तो twenty six point five five रुपये लगेगा। ये आपका फ़ीस स्ट्रक्चर है। इसके एग्ज़ाम पैटर्न की बात करें तो यहाँ पर देखिए सामान्य ज्ञान, सामान्य अध्ययन, सामान्य हिंदी से संबंधित 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि एमसीक्यू टाइप का होगा और एक एक क्वेश्चन एक एक नंबर का होगा। 2 घंटे का टाइम दिया जाएगा, कुल मार्क्स जो है आपका 100 होगा। तो इस तरह से एमसीक्यू टाइप का क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसका जवाब आपको देना होगा और उसी उसके बाद आपकी टाइपिंग होगी। फ्रेंड्स, इसके syllabus पर हम डिटेल्ड वीडियो अगले वीडियो में बना देंगे।
अगले वीडियो में बताएंगे कैसे इसको पढ़ना है, इसका syllabus क्या है, यहाँ पर देख सकते हैं, पूरी जानकारी आपको देंगे। इसलिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें ताकि जब भी हम नए नए अपडेट्स आपके लिए लाएँ और आपके लिए ज़रूरी चीज़ों को अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने सभी दोस्तों में शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट्स को इसके बारे में जानकारी मिल सके। ये एक छोटा सा अपडेट्स था, I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगले वीडियो में हम इसके syllabus को डिटेल में डिस्कस करेंगे।